नमस्ते दोस्तों, आज आपके लिए हम लाए हैं इकोनॉमिक्स लेसन टू अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या। इसमें इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो भी है, मैं आधा पार्ट वन है ये, और मैं आपको स्टार्ट करता हूँ। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था क्या है? अर्थव्यवस्था क्या है? तो अर्थव्यवस्था के बारे में व्हाट इज इन इकोनॉमिक्स, तो इकोनॉमिक्स के बारे में आप ये जानते हैं और नहीं भी जानते हैं तो आप ये समझिए, ध्यान से सुनिए। अर्थव्यवस्था उस व्यवस्था को कहते हैं जिसके द्वारा एक क्षेत्र के लोगों अपनी आजीविका अर्जित करते हैं। इसका मतलब ये है, जो अर्थव्यवस्था को उस व्यवस्था को कहते हैं जिसके द्वारा एक क्षेत्र, यानी एक क्षेत्र मतलब एक जगह के लोग अपनी आजीविका मतलब अपनी जीवनी, अपनी जीवन को और जीवन को बिताने के लिए जो आय अर्जित करते हैं उसको अर्थव्यवस्था में हम देखते हैं। अर्थव्यवस्था को विभिन्न भागों में बांटा गया है। दूसरा क्वेश्चन है, अर्थव्यवस्था के प्रकार कितने होते हैं? तो अर्थव्यवस्था निम्न तीन भागों में बांटा जा सकता है। अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा जा सकता है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था या बाजार अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के दूसरा नाम है बाजार अर्थव्यवस्था। कभी-कभी पूछ दिया जाता है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था नहीं पूछकर कभी-कभी पूछ दिया जाता है जो बाजार अर्थव्यवस्था क्या है, तो आप नहीं पढ़े होंगे तो आप नहीं बना पाएंगे। तो आज समझ लीजिए, बाजार अर्थव्यवस्था के बारे में पूछे तो आप समझिए जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के बारे में पूछ रहा है। दूसरा है समाजवादी अर्थव्यवस्था, तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था। एक मिश्रित अर्थव्यवस्था पे एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आप भी बना सकते हैं ये, और आप जानते होंगे जो भारत में कौन सी अर्थव्यवस्था है, तो पहला नहीं है, दूसरा भी नहीं है, और तीसरा मिश्रित अर्थव्यवस्था है। भारत में मिश्रित अर्थव्यवस्था है। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या होती है? तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था कभी-कभी ऐसे भी पूछ दिया जाता है जो बाजार अर्थव्यवस्था क्या होती है, और आप इसमें नहीं बना पाते हैं, इसीलिए अभी आप इसे समझ लीजिए। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को परिभाषित करिए तो इसका होगा उत्पत्ति के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है। अब यहाँ समझिए उत्पत्ति के साधनों किसके कहते हैं। ये जो उत्पत्ति के साधन है मतलब जमीन, को उत्पत्ति, क्योंकि ज़मीन से ही अन्य फ़सल उत्पादन किया जाता है, उन्हें उत्पत्ति के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है, यानी ज़मीन पर निजी स्वामित्व होता है तथा इन साधनों का उपयोग व्यक्तिगत लाभ के लिए होता है, इसमें केंद्रीय नियोजन नहीं होता है। तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में जो है ज़मीन आदि विभिन्न प्रकार की व्यवस्था पर उनका निजी स्वामित्व होता है तथा इन साधनों का उपयोग व्यक्तिगत लाभ के लिए ही होता है। यानी उसके निजी ज़िंदगी में वो उत्पत्ति के साधनों पर, यानी जो भी उसके पास ज़मीन है उस पर निजी स्वामित्व होता है उसका, तथा उसका वो जो है उपयोग व्यक्तिगत लाभ के लिए ही कर सकता है। इसमें केंद्रीय नियोजन होता है। आगे हम पढ़ेंगे नियोजन के बारे में। आप बीएसटी में भी पढ़े होंगे नियोजन के बारे में। तीसरा, समाजवाद नियोजित अर्थव्यवस्था। तो समाजवाद अर्थ, समाजवाद या नियोजित अर्थव्यवस्था। समाजवाद अर्थव्यवस्था का ही दूसरा नाम है नियोजित अर्थव्यवस्था। कभी कभी पूछ दिया जाता है नियोजित अर्थव्यवस्था किसे कहते हैं, तो आप नहीं जवाब दे पाते होंगे। तो आज समझ लीजिए, उत्पत्ति के साधनों पर पूर्ण समाज का स्वामित्व तथा उनका संचालन एवं इसमें केंद्रीय संस्था द्वारा व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं होती है। तो समाजवादी अर्थव्यवस्था में आप ये ध्यान दीजिए, जो इस पर स्वामित्व जो है समाज का होता है, उत्पत्ति के साधन का कोई है स्वामित्व। जैसे आपका जमीन है तो इस पर समाज का ही अधिकार होगा और इसमें केंद्रीय संस्था द्वारा व्यक्तिगत स्वतंत्रता नहीं होती है। इसमें एक व्यक्तिगत व्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं होती है। तीसरा है मिश्रित अर्थव्यवस्था, जो हमारे भारत में अपनाई गई है मिश्रित अर्थव्यवस्था। उत्पत्ति के साधनों पर निजी एवं राज्य दोनों का स्वामित्व होता है। वास्तव रूप में उत्पत्ति यानी जमीन पर निजी एवं राज्य दोनों, निजी मतलब हो गया आप पर्सनल यूज, पर्सनल एवं राज्य मतलब सरकार, दोनों का स्वामित्व होता है। आपकी जमीन पर आपका भी अधिकार है और सरकार का भी अधिकार है, क्योंकि आपको टैक्स देनी पड़ती है जमीन के कर। इसमें इसमें आर्थिक और समानता है किंतु नियंत्रित होती है। इसमें आर्थिक रूप से समानता इसलिए नहीं पाई जाती है क्योंकि इसमें विभिन्न प्रकार के लोगों के एक व्यक्ति अन्य व्यक्ति के भाषा रंग भेद अलग अलग होते हैं इसमें, लेकिन किंतु ये नियंत्रित होती है। सभी भाषाओं से मिले हुए एक नियंत्रित व्यवस्था होती है मिश्रित अर्थव्यवस्था। हमारे भारत देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ये तो आपको मैं पहले ही बता दिया था। छठा क्वेश्चन है, आर्थिक समस्या मूलतः चुनाव की समस्या है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये, आर्थिक समस्या मूलतः चुनाव की समस्या है। आपको ये क्वेश्चन पूछा जाता है बार बार एग्जाम में पूछा जाएगा, तो आप इसका आंसर इस प्रकार दीजिएगा। अभी समझ लीजिए, आवश्यकता असीमित और साधन सीमित होते हैं। वास्तव रूप में आपके पास आवश्यकता बहुत अधिक होगी, मतलब असीमित है आवश्यकता, और आप जो है साधन आपके पास बहुत ही कम मात्रा में होगी। मान लीजिए आपके पास घर नहीं है, आप घर खरीदना है, फिर आपके पास गाड़ी नहीं है, गाड़ी खरीदना है, फिर आपके पास कुछ अन्य सामान नहीं है तो वो भी खरीदना, लेकिन आपके पास पैसा मुद्रा ये आपके पास नहीं है, तो आपको ये देखना पड़ेगा। तो सीमित साधनों के वैकल्पिक प्रयोग के कारण इन साधनों का एवं असीमित आवश्यकताओं के बीच एक संतुलन बनाने का प्रयास किया जाता है। तो हम आर्थिक समस्या इसलिए मूलतः चुनाव की समस्या कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, और इसी प्रयास से चुनाव की समस्या उत्पन्न होती है। इस प्रकार आर्थिक समस्या मूलतः चुनाव की समस्या है। तो आर्थिक समस्या जो है मूलतः चुनाव की इसलिए समस्या है क्योंकि आवश्यकता अधिक होती है और साधन कम होते हैं, जिसके कारण हमारे पास ये सोचने विचारने का वक्त आ जाता है जो हम किन वस्तुओं का उपयोग करें जो कम मात्रा कम मुद्रा खर्च करने पर ही प्राप्त हो, कम में अच्छे वस्तु का मिल सके, तो उसमें हम चुनाव की ही समस्या करते हैं। इसलिए हमारे सामने चुनाव की समस्या आ जाती है, जो हम किन वस्तुओं को खरीदे तो हमारी बजट उसके लायक हो और वो वस्तु हमारे पास पहुँच सके। इसलिए बहुत ज़रूरी हो जाती है, बहुत ही आर्थिक समस्या मूलतः इसलिए चुनाव की समस्या हो जाती है। आर्थिक समस्या की परिभाषा लिखे। अब आर्थिक समस्या तो पहले हम समझ चुके हैं जो वो उसकी चुनाव की समस्या है, लेकिन आर्थिक समस्या होती क्या है, इकोनॉमिक प्रॉब्लम।
तो आर्थिक समस्या के बारे में हम अभी समझते हैं। विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए विभिन्न आवश्यकताओं, हमारे पास जितनी भी आवश्यकता है उसको पूर्ति करने के लिए सीमित साधनों के प्रयोग। हमारे पास जो सीमित मुद्रा है या साधन है, उसके प्रयोग से उत्पन्न चयन की समस्या को ही आर्थिक समस्या कहते हैं। विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए, विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए जो हम सीमित साधन के उपयोग से, सीमित साधन के उपयोग से जो चयन की उत्पन्न होती है, उत्पन्न जो होती है चयन की समस्या, क्योंकि हमारे साथ विभिन्न आवश्यकताएँ जुड़ी हुई है और उन्हीं आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमें चयन की आवश्यकता पड़ती है। इसलिए चयन की आवश्यकता पड़ती है क्योंकि हम उन वस्तुओं को खरीद नहीं सकते हैं, क्योंकि मुद्रा उसमें ज़्यादा खर्च होता है और हमें चयन की करनी पड़ती है जो कौन सी वस्तु आवश्यकता है, आवश्यक है और कौन सी अनावश्यक है। तो आर्थिक समस्या उसे कहते हैं। आठवां क्वेश्चन है, आर्थिक समस्या उत्पन्न होने के कारण लिखे। तो आर्थिक समस्या उत्पन्न होने के कारण आप इस प्रकार लिखेंगे। तो अभी हमने समझाया है जैसे मानवीय आवश्यकताएँ असीमित होती है, ये तो हम समझ सकते हैं मानव के पास आवश्यकता अधिक होती है, लेकिन उसके साथ उन्हें संतुष्ट करने के लिए मानव के पास साधन सीमित होते हैं। सीमित साधन से असीमित आवश्यकताओं की एवं पूर्ति एक समस्या है। इन्हीं कारण से जब हम मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति का चुनाव करती है तो उन्हें उनके सामने एक समस्या उत्पन्न होती है, अतः आर्थिक समस्या चुनौती समस्या है। इसका कहना यह है कि आर्थिक समस्या कहते हैं उसे जब मानव अपनी आवश्यकताओं को और सीमित आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए जब सा, साधन, सीमित साधन के उपयोग से जो उपयोग करने के लिए जब वो चयन की समस्या उत्पन्न होती है और चयन की समस्या से वो वो आपकी समस्या यानी आर्थिक समस्या उत्पन्न होती है। चयन की समस्या को ही आर्थिक समस्या कहते हैं। अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या क्या है? तो अर्थव्यवस्था की केंद्रीय सेंट्रल प्रॉब्लम क्या है? इकोनॉमिक्स सेंट्रल प्रॉब्लम क्या है? तो अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या इस प्रकार है। अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या इस प्रकार है। क्या है? इस प्रकार आप इस तरह समझिए। अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्या पहली है, क्या और कितनी मात्रा में उत्पादन किया जाए। तो आप वास्तव में यही सोच रही है क्या और कितनी मात्रा में उत्पादन करें। कोई भी वस्तु आप उत्पादन करेंगे तो आपको ये सोचना पड़ेगा कि आप क्या उत्पादन करेंगे। उस वस्तु का नाम आपको आना चाहिए, वो वस्तु क्या है जो आप उसका उत्पादन करेंगे और उस वस्तु को कितनी मात्रा में आप उत्पादन करना चाहते हैं। दूसरा है कैसे उत्पादन किया जाए। तो आपको ये पता रहना चाहिए जिस वस्तु को आप उत्पादन करना चाहते हैं इतनी मात्रा में तो आपको उसे उत्पादन करने की तरीका भी मालूम होना चाहिए। तीसरा है किसके लिए उत्पादन किया जाए। आप वास्तव रूप में आप एक एक समस्या होती है किसके लिए, गरीब वर्ग के लिए या धनी वर्ग के लिए। तो बड़ी बड़ी कंपनियाँ एक ऐसी स्कीम निकालती है जिसमें गरीब वर्ग और धनी वर्ग दोनों एक साथ वो खरीद सकते हैं। जैसे कुरकुरे, चिप्स, ये सब लो, लोअर है, लेकिन ये धनी लोग भी इसे खरीद सकते हैं। चौथा है साधनों की कुशलतम प्रयोग की समस्या, साधन की कुशलतम प्रयोग की समस्या, उपयोग की समस्या। चौ, पांचवा है साधनों के विकास की समस्या। तो आपका ये नौवां क्वेश्चन नौवां क्वेश्चन है और आपको जल्द ही आगे और क्वेश्चन बता दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। धन्यवाद। आपको पीडीएफ भी मिलेगा।